मुक्ष मारगस्यनेतारं देतारं करम भूरतां ग्यातारं विश्वतत्वानां वंदेतत गुड़लत्वे देवाजी देव आदिन तीर्थंकर शीरिशवनात भगवान ने कि वर्दमान शाशन नायक स्री वर्दमान महावीर भगवान ने कि परम्पुज्याचर गुर्वर श्रीविद्याशा वर्जी मर्वार्वाईशी की तत्वार सूत गरंतराज में तरतिय अध्याय का वरणन चल रहा है जंबू द्वीप लबडो दादयह शुभनामानू द्वीप समुद्राहा मद्द लोक को तिरियक लोक की रूप में क्यों कहा जाता है तो इसका बहुत बड़ा कारण है कि ये पूरा मद्द लोक मुख्य रूप से द्वीप और समुद्रों से भरा हुआ है इस मद्द लोक में द्वीप और समुद्र ही हैं उन दीपों के अंदर बहुत कुछ चीजें हैं जिने आप बड़े बड़े तुलोई पंड़ती आदी ग्रंतों से समझ पाएंगे और उन दीपों और जो समुद्रों का विस्तार है वो विस्तार एक तिरियक रूप में रहता है तिरियक का मतलब होता है तिर्चा तो इस तरह का जो विस्तार होता है इसलिए इस लोग का नाम तिरियक लोग भी कहा जाता है जम्बू दीप लवडो दादयह ये दीप और शमुद्रों के नाम से इनकी शुरूबात के गई है आदयह का मतलब आदी सबसे पहला दीप का नाम बताया जम्बू दीप और सबसे पहले समुद्र का नाम बताया लवडो द लवड समुद्र जम्बू दीप और लवड समुद्र इनको आदी करके मने इनको मुख्य बना करके इनसे प्रारंब करके कहां तक जाना तो आचारियों ने लिखा है कि आप अंतिम द्वीप और अंतिम समुद्र तक भी पहुंच सकते हैं और वे अंतिम द्वीप और अंतिम समुद्र का नाम भी सास्त्रों में मिलता है यहां नहीं दिया लेकिन सास्त्रों में उसका नाम मिलता है सुयंभू रमड द्वीब और सुयंभू रमड समुत्र यह अंत का द्वीब और अंत का समुत्र कहलाता है जंबू द्वीब सबसे प्रमुग है सब के बीचों बीच में है यह भी ध्यान में रखना कि जितने भी द्वीप और शमुद्रों के नाम हैं वो सभी शुब हैं मंगल कारे हैं और ये सभी अक्रत्रिम हैं और ये हमेशा से अनादी निधन ये सभी रचनाएं हैं तो इन जम्बू द्वीप और लवड समुद्र को प्रमुख बना करके आप असंख्याद द्वीप और समुद्रों की अपने दिमाग में एक रचना बनाना ये जो रचना बनेगी यही कहलाएगी मद्द लोग की रचना ये तो हो गया मद्द लोग का एक तरह का तिरियक विस्तार जो धरातल पर एक फैलाव है वो हो जाता है जब हम उचाई गे पिक्छा से देखते हैं तो इस मद्द लोग की उचाई एक लाख ही उजन तक होती है जो सुमेरू परवत की उचाई है वे पूरा मद्द लोग में ही गर्वित हो जाता है इस बात से आप ये भी जानना कि जो भी हमें उपर चंद्रमा, सितारे और जो कुछ भी सूरे आदी, नक्षत्र आदी जो उपर भ्रमण करते हुए दिखाई देते हैं ये सभी मद्द लोग में ही आते हैं ऐसा नहीं समझना कि हमने मूँ उपर उठाया तो उपर उर्द लोग हो गया उर्द लोग तो आपको दिखेगा ही नहीं जो दिख रहा है वो सब आपको क्या दिखेगा मद्द लोग दिखेगा तो आचारे कहते हैं कि सबसे पहला जो द्वीप है वो जम्बू द्वीप है इसका नाम जम्बू क्यों रखा तो नाम तो सभी अक्रत्रिम अनादी निधन है और उन नाम के पीछे एक कारण ये भी बताया जाता है सास्त्रों में कि इस जम्बू द्वीप के मध में जो भोग भूमी है एक उत्तर कुरू नाम की जो विदेच हित्र की मध में कहलाती है उसमें एक जम्बू व्रक्ष होता है उस जम्बू व्रक्ष के नाम से इस द्वीप का नाम जम्बू द्वीप रखा गया है या रखा रहता है या चलता रहता है रखा गया है ऐसा कहना तो ठीक नहीं होगा क्योंकि जो अक्रत्रिम रचना हैं उनमें कोई कुछ करने वाला तो है नहीं तो वो जम्बुदीप नाम इसका इस कारण से पड़ा हुआ है अब वो जम्बुद व्रक्ष जो होता है वे अपने अनेक और परिवार व्रक्षों के साथ में शुशोवित होता है और उस व्रक्ष पर भी अक्रत्रिम चैत्यालय होते हैं बाकी की शाखाओं पर अन्य देवादी भी होते हैं तो वे भी अनादी निधन अक्रत्रिम वे जम्बु नाम का व्रक्ष है और वे रत्नों का बना हुआ होता है उसे बनस्पति का एक मत जानना प्रत्वी का एक जानना ऐसे उस ब्रक्ष के कारण से इस द्वीप का ना जम्बू द्वीप पड़ा है अब आगे इसके क्या होता है वो आगे बताए जा रहा है द्वीप सा अर्थ के जब यह हम किसी सब्द के साथ द्वीप जोड़ देते हैं और उसका संबंद आगे के चीजों से होता है तो उसकी ब्यापती उसके साथ बन जाती है यानि जितने भी द्वीप और समुद्र होंगे वो सभी दुगने दुगने होंगे यह उसकी एक ब्यापती बन जाती है सबसे पहला जंबू दीप हो गया, जंबू दीप के दुगनी, चोडाई वाला, क्या होगा? लबण समुत्र, फिर लबण समुत्र से दुगनी, पूरा जो उसका विस्तार है, व्यास है, उस वाला वो होगा, धात की खंड दुई पायेगा, फिर उसके बाद में फिर एक समु समुद्र आएगा, जिसका नाम होगा, कालो दधी समुद्र, फिर कालो दधी समुद्र के बाद में आएगा, फुसकर वर द्वीप, फिर फुसकर वर द्वीप के बाद में एक समुद्र आएगा, जिसका नाम है, फुसकर समुद्र, आदा तो बाद में करेंगे, उसका नाम गया है? पुशकर समुद्र, पुशकर वर समुद्र होड़ेगा फिर उसके बाद में एक द्वीप आता है जिसका नाम है वारुनी वर द्वीप क्या बोलते हैं? वारुनी, वारुनी माने वैसे शराव होती है अजी बताएंगे वारुनी वर द्वीप और फिर उसके बाद में आता है वारुनी वर समुद्र फिर उसके बाद में आएगा चीर वर द्वीप फिर उसका समुद्र होएगा चीर वर समुद्र फिर उसके बाद आएगा घरतवर दीप उसके आगे समुद्र आएगा घरतवर समुद्र फिर उसके बाद में आएगा इक्षुवर द्वीप और उसके आगे का समद्र होएगा इक्षुवर समुद्र आठमा तो आप जानते हैं आठमो दीप नंदीश्वर भगानो क्या बोलते हैं आठमो दीप नंदीश्वर भास्त यह आगिया आठमा दीप आप को इमेज़न करा रहा हूं कि यह जो आप पढ़ते हो नंदीश्वर, द्वीप यह कहां है कितने दूरी पर है और कितने द्वीप समुद्रों के दुगने-दुगने होने के बाद इसका नमबर आए और आठम ही समुद्र का नाम हो गया नंदिश्वर समुद्र नोधीप उसका नाम है अरुण वर द्वीप अरुण वर द्वीप समुद्र का नाम उसी के नाम से लगा लो अरुण वर समुद्र यह ना फिर दस्वा अरुणा भास द्वीप और अरुणा भास वर समुद्र यह हो गया फ इसका नाम पहले आता है कुंडलवर द्वीप और कुंडलवर समुद यह जानते रहां ना, इसको बताने का भी प्रियो जाना है पहले सुन लो, यह न, यह कुंडलवर द्वीप तक महुँच गए, ग्यारमें द्वीप, बीच में एक बारमां द्वीप और आता है, शंक बर समुद्र और फिर तेरवा द्वीप आएगा रुचक वर द्वीप और रुचक वर समुद्र यहीं तक हमें बात करने हैं हैं आगे भी बहुत सारे नाम दिये हुए हैं और वो नाम तो संख्यात ही होते हैं लेकिन द्वीप और समुद्र केतने असंख्यात है तो आप सोचो कि अगर नाम संख्यात है और द्वीप और समुद्र असंख्यात है असंख्यात है समझा रहा है तो वे असंख्यात द्वीप और समुद्रों के शुब नाम हमें कैसे मिलेंगे नए नए मिल पाएंगे शब्द तो संख्यात होते हैं नाम संख्यात ही बनेंगे तो ये मान के चलना कि यही सुब नाम रिपीट होंगे कई लाखों के बाद में फिर यही नाम फिर रिपीट होंगे जम्बू द्वीप लवर्ड, समोद्र, इक्छूवर अरुणावर ये सब नाम फिर से रिपीट भी होंगे और ये नाम भी कई बार रिपीट होंगे तब जाकर के असंख्यात द्वीप और समुद्रों की गिंती पूरी होगी तो मतलब ये जानना कि जम्बू द्वीप एक नहीं है कान खोल के जा रहा है जम्बू द्वीप वो पहले नंबर का द्वीप है उसका नाम यहां जम्बू द्वीप बताय जा रहा है वह असंख्यात जानने में आता है नापने में आता है अबधी ग्यानी और मनह पर्य ग्यानी उस असंख्यात के छोर को पा सकते हैं ग्यानियों को तो प्रत्यक्ष दिखता ही है और मतिग्यान और सुरुत ग्यानी भी अपने सुरुत ग्यान से उस असंख्यात को गिंती के रूप में या गड़ित के रूप में जान लेते हैं कैसे जान लेते हैं कभी आप पल्ले और सागरों का जो वर्डन किया जाता है या उसको नाप निकालने का जो तरीका बताया जाता है उस तरीके को पढ़ना तो लोक सारादी गरंथ में समझारा ना? जब उसमें कुंड बनाये जाते हैं, सलाका, कुंड महा सलाका, प्रति सलाका और उन कुंडों में जो रॉम भरे जाते हैं और उन रॉमों को जब खाली किया जाता है तो उसके माद्यम से जो पल्ले बनता है और फिर उसके बाद में सागर की रुखमा आती है उससे इन असंख्या द्वीब और समुद्रों की भी नाप की जाती है समझ वारा है तो असंख्या द्ये संख्या ऐसा नहीं है कि आप अपने दमाग से उसे अनंत जैसी समझ लें अनंत नहीं है ये है तो असंख्या द्ये एक संख्या दोता है जिसे हम निमरेविल कहते हैं जिसको हम काउंट कर सकते हैं और एक होता है असंख्यात, इन्यूरेबली उससे हम नहीं काउंट कर सकते लेकिन वो काउंट होती है है ना आपको सुरुतग्यान के माध्यम से समझा तो दिया जाएगा लेकिन आप समझने के बाबजूद भी उसको काउंट नहीं कर पाएंगे क्योंकि जब हम आपको बताएंगे इस कुंड को बरावर भी इसको खाली करके फिर इसके भी बरावर दूसरे एक कुंड को भरके फिर तीसरे कुंड को भरके ऐसे कुंड में कितने रॉम आ गए उन रॉमों के बरावर ये दीप और समुद्रों की संख्या का प्रमाण है तो सुरुत ग्यान से जानने में तो आएगा लेकिन हम उसको बिलकुल प्रत्यक्ष नहीं जान पाएंगे एक अंदाजा तो आपके सुरुत ग्यान के माद्दम से भी उन असंख्या दीव समुद्रों का लग सकता है सुन रहे हैं पल्य का नाम सुना जब हम असंख्यात को नापने बैठते हैं तो हमारे सामने दो यूनिट आ जाते हैं एक पल्य और इससे भी बढ़कर के होता है सागर सागर इससे भी बड़ा यूनिट होता है तो पल्य में पच्चीस कोड़ा कोड़ी पल्य में जितने रॉम होते हैं क्या बोला एक पल्य नहीं पल्य माने वैसे होता है गड़ा जो हम सला का कुण बनाते हैं न वो उससे पल्य ना पा जाता है अब उसमें 25 कोडा कोडी का गुणा करो कोडा कोडी का मतलब होता है करोड में करोड का कुणा करना तो 25 कोड़ा कोड़ी पल्यों में जितने रॉम समाएंगे रॉम भी कौन सा अपने ये बालों का रॉम मत डाल ले ना उसमें जो बताया जाता है उत्तम भोग भूमी के नया उत्पन हुआ जो मेड़ा होता है उसके बाल का अग्र भाग जो लिया जाता है उसको एक रॉम लिया है और उस रॉम को जिसमें भरा जाता है फिर उसके उपर बिल्कुल उसको प्रेसर करके बिल्कुल उसको लेबल बनाए जाता है फिर उसके बाद में एक एक रॉम को निकाला जाए तो उससे जो ये द्वीप और समुद्रों की संख्या ना पी जाती है तो वो इतनी बनती है मतलब ये काउन टेविल है इसलिए बता रहा हूँ अगर पल्ले के अनुसार देखना है तो पच्चीस कोड़ा कोडी पल्ले में जितने रॉम आ जाएंगे उतने रॉमों के बराबर द्वीप और समुद्रों की संख्या जान लेना इतने असंख्या द्वीप हैं और असंख्या समुद्र है अगर सागर के अनुसार जानना हो तो धाई सागर धाई माने टू एंड हाफ धाई सागर में जितने समय होंगे समय बोल रहा हूं, सेकिंड नहीं जो टाइम की सबसे फाइनेस्ट या सॉर्टेस्ट यूनिट होती है उसको समय कहते हैं तो उस समय में उस समय के अनुशार माने धाई सागर का जो काल है उसमें जितने समय होंगे उन समयों के बराबर भी ये द्वीप और समुद्रों की संख्या जान लेना कोई से भी एक चीज काउंट कर लेना पल्ले है, वो भी असंख्यात में सागर है, वो भी असंख्यात में समझे रहा है तो गडित है पूरा का पूरा हर चीज विवस्तित है कितने पल्ले में कितने रॉम हैं और उन रॉमों के बराबर ही वे द्वीप और समुद्रों की संक्या है तो उतने ही की बराबर है वो और वो भी पल्ले कई प्रकार के होते हैं तो उसमें उध्धार पल्ले लेना अध्धा पल्ले होता है व्यवहार पल्ले होता है उसको मतले ना उद्धार पल्ले यह तुम्हें बता ना बूली गए तो वो पल्ले कौन सा ले ना उद्धार पल्ले तो इतना exact हमको बिलकुर knowledge दी जाती है आप उस असंख्यात की संख्यात तक पहुँचने के लिए उस गड को विवस्ति डंग से लिखा हुआ है जो पढ़ने के इच्चुक हों पढ़ने की कोशिश करना समझा रहा है एक बार पारश पराण के समय पर भी यह पल्ले का वर्डन दिया गया था उस वर्डन को सुने करके फिर से पल्ले को रिवाईज कर लेना रिमाइंड करना कि पल् जम्बू द्वीप भी आज हमारे लिए पूरा ग्यात नहीं है अन्य द्वीप और समद्रों की बात क्या करेगा साइन्स जम्बू द्वीप जो एक द्वीप है एक लाख योजन इसका विस्तार है इसकी जो चोड़ाई बोलते हैं पूरा डायमेटर कहलो कितना एक लाख य प्रत्वीगी आपकी जो घोज रखी आपने उसका विस्तार कितना है अनू तो ये एक लाख योजन विस्तार में ये सारा का सारा जो जम्बू द्वीप समया हुआ है आपको आगे बताएंगे इसमें परवत हैं छे कुलाचल परवत आएंगे साथ इसमें छेत्र वने में एक विदेच शित्र है इसी में सब भोग भूमियां है और उसी में मद्यम भोग भूमी भी है, जगन भोग भूमी भी है उत्तम भोग भूमी है सब आपको धिरे-दिरे बताय जाएगा और पूरे उस विदेच शित्र में बीचों बीच में एक सुमेरु परवत है एक लाख यूजन उचाई को लिए हुए उस सुमेरु परवत पर भी अनेक वन बने उए हैं जिनाले बने उए हैं और विदेच चित्र में भी अनेक नगरियां हैं जहांपर अनेक विभंगा आदी नदियां वक्षार आदी परवत ये सभी यहां बने हुए हैं और इन सबसे ये पूरा जंबू द्वी भरत छित्र से लेकर एरावत छित्र तक पूरा भरा हुआ है अगर एक गोला समझा रहा ना एक लाख किलो मीटर का एक एजियूम करो तो उस गोले के जो सबसे अब गोला है तो एक डायरेक्शन इदर जाएगी एक डायरेक्शन उदर जाएगी तो ये कहलाएगी साउथ वो अधर की तरफ कहला ना नौर्थ इदर हो गया इस्ट इदर हो गया वेस्ट समझा रहा तो इस साउथ डायरेक्शन में आप उस गोले के नीचे के जो प केवल भरत शेत्र है जिसमें हम रहते हैं और उसमें भी छे पार्ट होते हैं उसका एक पार्ट में हम केवल अभी बैटे हैं अभी वो एक पार्ट की हम चर्चा करते हैं वो पूरे भरत शेत्र की भी अभी पूरा बिज्ञान खोज नहीं कर पाया है पूरे जंबू दीप की तो क्या करेगा और असंक्या दीप और समुद्रों के बारे में तो क्या जानेगा समझा रहा है तो हम छोटी बुद्धी के लोग हम से मतलब सभी है ना जो साइंस पढ़ करके अपनी बुद्धी को इतना ज़्यादा हम संकीन कर लिये हैं कि हमें साइंस के थुरू अगर कुछ बताया जाता है तो तो हम अपने आपको बड़ा पड़ा लिखा समझते हैं तो तो हमें लगता है कि हाँ बिल्कुछ सही बता जा रहा है और जो हमें बिल्कुल scientifically established है जो साइंस अनादिकाल से beginning last time से उसके बारे में अगर हम कभी कुछ आपको बताने की कोशिस करते हैं या आप कभी भी कुछ सुनने की कोशिस करते हैं तो वो आपको ऐसा लगता है कि इसमें कुछ साइंस नहीं है हमें बताओ कि इस साइंस में कमी क्या है इतना ही कि बस तुमको दिखनी रहा है अगर यही logic है तो मैं आप से पूछ रहा हूँ आपको दिखता कितना है जो अर्थ आपको यहां बताई जा रही है जो आपको यहां प्रत्वी दिखाई जा रही है है क्या वो सब आपको दिख रही है और जितना दिखता है क्या वही सच होता है यह कोई logic है गया नहीं समझा रहा है जो यह logic बोलते हैं कि जो दिख रहा है वही सच है अगर जितना दिख रहा है तो वही सच है जो नहीं दिख रहा है वो जब हमारे सामने हमें कोई बता देता है ऐसे अनेग प्लानेट्स हैं ऐसे अनेग गैलेक्सियां है तो जब कोई बता दे रहा है तब तो हम उसको मान रहे हैं तो हम भी तो आखिर किसी का कहा हुआ मानी रहे हैं न आपने सभी गैलेक्सि देख तो नहीं लिए सभी planet सापने कहा क्यों कौन किसके round में rotate कर रहा है आपने देख तो नहीं लिया मानी तो रहो क्या-क्या देख लिया आपने समझा रहा है तो हमें कहीं ना कहीं theory के through ही मानना पड़ता है हमें जो किताब Google की, विज्ञान की जो हमें मिली हम उसके अमसार मार रहे हैं ये भी तो एक किताब है इसके अमसार भी तो जान लो हम यूनी कह रहे हैं कि आप इसको बिलुकुल 100% सही मान लेना लेकिन आप एक बार इसको पढ़ो तो एक बार आप इसको सुनने की कोशिश तो करो समझने की कोशिश तो करो मैं गारंटी से कहता हूँ कि जो बच्चा साइन्स का स्टुडेंट एक बार अगर इस जेन फिलोसफी के अकॉर्डिंग जो यहां पर हमें जूलोजी सिखाई जाती है यह अगर जियोग्राफी जो सिखाई जाती है एक बार अगर यह इसको सीख लेगा तो अपने आप उसके दिमाग में यह बात आने लगेगी कि कुछ ऐसा है जो भले ही हमको दिखाई नहीं देता लेकिन है क्योंकि इतना बड़ा accurate calculation हर चीश का बिना अस्तित्य के नहीं हो सकता है अब हमने कहा कि मालो असंख्याद द्वीप और समुद्र है तो यह असंख्याद द्वीप समुद्रों का फैलाव कितना हो गया उसकी भी नाप है पूरा एक छोर से लेके दूसरे छोर तक असंख्याद द्वीप समुद्रों का मतलब कि लाष्ट का जो समुद्र है जिससे हम श्यंबूरमण समुद्र कह रहे हैं, उसका एक छोर से दूसरे छोर को तक दिखोगे तो उसकी नाप है एक राजू, एक रजू जिसको बोलते हैं न, उसकी नाप बन जाती एक राजू. अब आप मुस्त एक राजू कितना होता है चलो इसी से सीख लो एक राजू इतना होता है समझाए कि नहीं है हम बोलते हैं 14 राजू मुच्छा लोग है आपको एक दिन बता है था अदो लोग 7 राजू नीचे है 7 में भी 2 राजू तक दूसरी प्रतवी आ गई फिर अएक प्रतवी प्रतवी आती चली गई अगर आपको सीखना है तो आप सीखो अब देखो हमारा दिमाग कितना खुला है हम कितना सोच पाते हैं कितना इमेजन कर पाते हैं समझा रहा है और वो भी आप ये दियान के चलना कि ये दूना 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 विस्तार के साथ में बन करके एक राजू बना है जो मैंने बताया कि इतने रॉम बरावर वो जो है एक असंख्या दीव समुद्र हो गए तो वो असंख्या दीव समुद्रों की टोटल माप जो है वो एक राजू के बरा जो अभी तिरियक लोग को ऐसे फैला रखा था एक राजू है अब हमें क्या देखना है चाउदय राजू उच्छा पूरा लोग के बॉटम टू टॉ टॉप जो उसकी पूरी डिस्टेंस है वो चाउदय राजू की है बिचार करो अब चलो चभूदय नहीं कर सकते हो साथ राजू का बिचार करो साथ राजू पहले नीचे चलो मेरे साथ नरक तक फिर वहां से आना फिर साथ राजू ऊपर चल चलना तब आपको पता पड़ेगा सिद्ध लोग कहा है समझा रहा है हमारी बुद्धी इतनी चोटी है कि हमने अपनी दो आखों से जो देखा और वो चोटे से मोबाइल में जो देखा बस उसके अलावा तो हमें कुछ भी दिखता है यह नहीं अगर कोई चीज गप होती है मैं भी जानता हूँ न गप क्या होती है आप भी जानते हो गप क्या होती है गप सब जिसको बोलते हैं समझा रहा है तो गप में कभी भी आपको एकुरेसी नहीं मिली किसी चीज की समझा रहा है लंबाई, चोड़ाई, उंचाई हर चीज की बिलकुल नपी तुली जो चीज होती है वो गप नहीं होती है थोड़ा सा दमाग लगाओ किसी चीज में मैं भी जानता हूँ कि गप हो सकता है चलो मैं भी मान लेता हूँ लेकिन कैसे क्या देखो कि तुम दनिया को तुमारी आँखे क्या देखती है तुमारी घुद्धी कितनी सी है भुद्धी को विस्तारित करना है तो आप ये जैन भूगोल पड़ो आपको ये द्वीव समुद्रों के ग्यान से पूरे लोग के अंदर कितना राजू का विस्तार है इसके ग्यान से ही आपके ग्यान में ये आएगा कि कितने जीव हैं अब इन इस्थानों में क्या है सब पूरा लोग ये जीव से बरा है हम एक छण में कह देते हैं आँ तीन लोग में अनंत जीव है ना हमें तीन लोग की कोई जीव अनंत ये तो हमने मान लिया अब अनंत जीवों का विस्तार कितना अनंत कितना कहलाता है जब असंख्यात में हमारी बुद्धी हमारी नसे ब्रेन की बाहर जा रही है तो अनंत में क्या होएगा उसको तो हम किसी भी तरीके से काउंट भी करके अगर हम आपको दिखाएंगे तो आपकी बुद्धी के परे ही होगा जबकि उसका भी कैलकुलेशन है समझा रहा है तो उस अनंत को हमने कभी अपनी बुद्धी के विस्तार से देखा नहीं अब अगर थोड़ा बहुत भी हमारे सामने कोई चीज आ जाती है जैसे मालो लोक में कुछ चीज़ें सास्वत हैं एक तो बताया जाता है आयोध्या नगरी और एक सम्मेश सिखर समझा रहा ना शिद्ध छेत्र और एक भगवानों का जनम छेत्र यह सास्वत है ठीक है ना चलो सास्वत भी सुन लिया हमने कभी आप अपने दमाग खोल के सोचे कि सास्वत का मतलब क्या होता है आज है इससे पहले भी था इससे पहले भी था मतलब आज से दो ढ़ाई जार साल पहले जब तीर्थंकर वर्दवान थे तब भी था उससे पहले पारुशनात थे उस तब भी था नेमीनात भगवान के टाइम पर भी था उससे भी पहले समझार नमीनात मुलिसुबरतनात मलीनात उल्टे चलो आदिनात भगवान तक पहुँचो कम से कम वान तक तक पहुँचो अब हर एक तीर्थंग करके टाइम के बीच में गैफ देखना जब आप बरदमान से पारसनात की तरफ जाओगे तब तो थोड़ा सा कम टाइम गैफ लेगा है ना सौदो सो बरस महीं पूरा हो जाता है वो काल फिर आगे और जाओगे हजार बरस लग जाएंगे दो हजार दस हजार जैसे जैसे आप सांतिनात और उदर चंदर प्रभूत की टॉक तक जाते जाओगे टॉक से मतलब उनके काल तक जाते जाओगे तो ये काल जो है बीच में आधा पल्ले पॉन पल्ले इतना गैफ हो जाता है पल्ले माने असंख्याद वरसों का गैफ हो रहा है समझ में रहा है अब आप देखो हमने सास्वत कह दिया लेकिन सास्वत के अनुसार हमने जाना क्या अब जब बात आई सम्मेश सिखर की इस टॉक से इतने करोड इतने कोडा कोडी मुनी महाराज मोख्च गए तो अब आपके दिमाग में क्या आया ये क्या लेका है कोडा कोडी का मतलब आपने पूछा महाराज कोडा कोडी क्या होता है हमने बता दिया चलो कोडा कोडी का मतलब होता है एक करोड में करोड को मल्टिप्लाई कर दो कोडा कोडी हो जाएगा अब आपके दिमाग में आया कि जब ये करोड में करोड मने इतने मुनी महाराज मोक्छ गए तो आपका विस्वाज बनता है अगर बनेगा तो कैसे बनेगा जब आपको यह पता हो की उन तीर्थंकर के बाद जो उनका काल चलता है जैसे भगवान महाविर सवामी चले गए अब उनका काल चल रहा है ऐसे ही कोई भी बीच के तीर्थंकार, कुंत्वुनात या रहनात, उनका काल чला. तो वो काल जब तक कि दूसरे तीर्थंकार ना आएंगे, तब तक उनके बीच काल चल रहा है, वो असंखियात वरसों का काल है. अब उस असंख्यात वर्स के काल में क्या यहां मनुष्य नहीं थे क्या सम्मे सिखर पर कोई साधना करके केवल ग्यान को प्राप्त नहीं हुए क्या सम्मे सिखर से केवल ग्यान प्राप्त करे कोई मोच्छ नहीं गए होगे अब उसमें अगर करोड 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 भी हमने गिन लिए तो कोई बहुत ज़्यादा संख्या हो गई गया कोई शंख हो गया नील महा नील भी हो गया तो कोई बहुत ज़्यादा संख्या हो गया मनुष्य हैं असंख्यात वरसों का काल है सभी साधना करते हैं और सभी मोक्ष को प्राप्त हो रहे हैं तो आपके विश्वास में वो चीज आती है कि नहीं आती ये आपको देखना है अब अगर आपको संख्यात के आगे असंख्यात तक क्या कोई भी अनुभब होगा एक कुछ भान होगा भीतर से कुछ आपको आभास सा होगा तो आपको लगेगा कि नहीं ये कोई बड़ी बात नहीं है जब असंख्यात बरसों का काल है और इतने मनुष्य यहां उत्पन होते रहे हैं तीर्थंकरों के काल में यह से जीव हुए हैं तो उनके जाने के बाबजूत भी करोड करोड भी अगर मोख्च हुए एक टॉक से या एक इस्तान से तो कोई इसमें बड़ी बात नहीं है अगर मैथमेटिक्स पढ़े हुए हो तो आपको ये सब चीजें सही डंग से समझ में आएंगे और नहीं पढ़े हो तो जैन मैथमेटिक्स पढ़ना सीखो इसी पर पीएजडी करना सीखो समझा रहा है? ताकि दूसरे भी लोग जो मैथमेटिक्स से पढ़ लेते हैं वो भी केबल लोग अर्थिम उतनी ना जाने कि यहाँ पर एक बस सर्प जैसी आकरती बना दी नीचे के छोर पर A लिख दिया उपर B लिख दिया बस उसी को A प्लस भी A माइनस भी करके सब फुर्सत हो गए समझा रहा है? वो लिमिट हमारी 0 to infinity भी हो सकती है इतना कोई भी अगर एजियूम करने की हिम्मत रखेगा तो उसका गड़ित भी निकाल करके यहां दिखाने के लिए गड़ित बना हुआ है आज के पड़े लिखे जैन बच्चों से मेरा कहना है कि वो जिस तरीके से साइंस पढ़ते हैं उसी तरीके से मैथामेटिक्स भी पढ़ना सीखें और इस तरीके की मैथामेटिक्स को दूसरों के सामने ला करके बताने की कोशिश करें ताकि वो हमसे भी अच्छे डंग से बता पाएंगे और हमसे भी अच्छे डंग से उसको एक्स्प्लैन कर पाएंगे समझा रहा है तब आगे पढ़ने वाले बच्चों को उससे समझ में आयागा तो कोई भी चीज जो बिलकुल एकुरेर्सी के साथ में चल रही है उसको आप जानने की कोशिश जरूर करें तो जम्बू द्वीप को आदी लेकर के स्वयंबू रवन समुद्र तक इन असंख्या द्वीप और समुद्रों में हर एक समुद्र का विस्तार पिछले वाले द्वीप से दुगना दुगना है पिछले वाले समुद्र से नहीं पिछले वाले द्वीप से और वो कैसा है वलय की आकरती वाला है रिंग टाइप का तो एक जम्बु दीप को अभी छोड़ दो, क्योंकि जम्बु दीप का तो आकार जो है, वो थाली के आकार जैसा बनता है, उसके बाद सुरूगो जाओ, लबर समोद्र फिर उसके बाद, कालो जदी समोद्र फिर उसके बाद, दाद की खंड दीप और ये सब जो है, दुगना दुगना रिंग टाइप, बस उसके एराउन में, डवल डवल इस तरीके की ब्यास की उसकी रिंग, चोड़ाई की उसकी रिंग जो है, आगे आगे बढ़ाते चले जाओ, और फिर आप देखो, कि ऐसा जो हमें एक विस्तार के साथ में मद्द लोग दिखाई देता है, ये ही जो है, दीप और समुद्रों के माद्दम से पूरा भरा हुआ ये लोग है, हर एक चीज बिवस्ते डंग से बताई गयी है, ये भी बताई गया है, कि इसमें जो समुद्र हैं, लबड समुद्र का टेस्ट तो लबड जैसा ही ये उसका नाम है, ठीक है न, आगे हम बड़े कालोददी समुद्र है, ये कालोददी समुद्र है और इसके बाद में जो लास्ट में जो स्यंबूरमण समुद्र है, ये ऐसे समद्रोग करम भूमी से संबन देते हैं, तो इनका टेस्ट पानी जैसा है, कैसा है, और जो बीच में एक पुसकरवर द्वीप का जो समद्र आता है, उसमें कुछ उसमें स्वाध, मीठा है, हनी जैसा, हनी नहीं है वो, हनी जैसा, मीठा स्वाध भी है, पानी जैसा भी है और हनी जैसे मीटा स्वाद भी है ठीक है ना आगे के जो समद्रों में हमने नाम बताये आपको जैसे घ्रतवर द्वीप है ना ये सब पानी जैसे हैं लेकिन जो हमने बताया एक्छू वर द्वीप ये एक्छू के स्वाद का है और उसके आगे के जितने भी द्वीप स रचना हमें सुनने पढ़ने को मिलती है, ये कहलाता है करणान योग का ग्यान आपने इतनी देर तक वाइडन सुना, समझा रहा है जो चीजें सरवग्य द्वारा प्रणीत हैं और जो चीजें अपने आप में बिलकुल विवस्तित हैं, उनमें यदि देखा है, उसकी बात करेंगे तो रागद्वेस होंगे तो सबसे बड़े प्रियोजन इस करणान योग को जानने का यह है, कि उतनी देर तक हमारे परणाम रागद्वेस से रहित होते हैं, और जब हम अपने ग्यान का विस्तार इतना कर लेते हैं तो हमारा रागद्वेस काफी कुछ कम इस ग्यान से हो जाता है यह हमें प्रियोजन भी साधना है सिरिजिन वानी जग कल लानी जग जण मदतम मोहरी जण मन हारी गड़हर हारी जम जरा भव रोग हरी तित्थिय रानं दिवजुनिंजो पड़ै सुनै मैये धारै लानं सोख मनंतं धरिय सासद मोख पदंपावै सासद मोख पदंपावै ऑलिएग कर दो और लाने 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 लाईगै